हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Nahid Razwi Garden. ये देखिए jasmine का प्लांट, mogra जिसे बोलते हैं, इसको कई नामों से जाना जाता है, जैसे जूही, जया या Chameli, बेली, मालती, मल्लिका, अरेबिकम jasmine भी बोलते हैं दोस्तों इसको। ये गर्मियों का प्लांट है, पूरे गर्मी भर ये अच्छे फूल देते हैं आपको। अभी पूरी गर्मी से लेकर बरसात के अंत तक आपको ये फूल देते रहेंगे और अप्रैल से सितंबर तक ये अच्छा ग्रो करता है। ये प्लांट सिर्फ ठंड में डोरमेंसी में चला जाता है, उसके अलावा लगभग 12 माह ये फूल देते ही रहता है। अगर इसको अच्छी तरीके से केयर, खाद वगैरह देते रहें तो ये हमेशा आपको फूल देते रहेंगे और इसके फूल बहुत ही सुगंधित होते हैं दोस्तों। इनके फूल से परफ्यूम और अतर भी बनाया जाता है, बहुत सारे मेडिसिन में भी इनके फूल का यूज इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप gardening लवर हैं, प्लांट लवर हैं, तो इस gardening में एक प्लांट ज़रूर रखिएगा, खुशबू से पूरे गार्डन को भर देगा। जैसे फरवरी के शुरू में ही मैं इसकी पूरी तरीके से कटिंग कर दिया था, अच्छी तरीके से कटिंग और रिपोर्टिंग कर दिया था और अभी ये मुझे अच्छे सारे फूल दे रहे हैं। मैं जो मिट्टी बनाता हूँ, जैसे सभी प्लांट में मिट्टी बनाता हूँ गुलाब वगैरह में, उसी तरह इसकी भी मिट्टी बनाऊँ। 80% मैं राइस हस्क का यूज़ किया हूँ और 20% मैं वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करता हूँ सभी प्लांट में। लेकिन इसमें 10% मिट्टी भी दे दिया हूँ, क्योंकि ये गर्मियों का प्लांट है और इसमें पानी बहुत ज़्यादा लगता है। पानी हमेशा इसको देते रहना पड़ता है। कभी कभी ज़्यादा गर्मी पड़ने से दिन में 2-2 बार इसमें पानी देना पड़ता है। इसको पानी बहुत पसंद है दोस्तों, लेकिन मिट्टी गीली नहीं होनी चाहिए, मिट्टी नमी होनी चाहिए। पानी जैसे ही दिए फुल्ली वेल ड्रेन होने से नीचे से गिर जाएगा, वो बह जाएगा। आपके पास अगर राइस हस्क नहीं है तो 50% मिट्टी और 40% आप इसमें वर्मी कंपोस्ट और 10% सैंड का यूज़ कर सकते हैं, या आप इसमें आप पत्तियों का खाद भी दे सकते हैं, कुछ कोकोपीट भी दे सकते हैं। जैसे आप मीडिया बनाते हैं उसी तरह अच्छी तरीके से मीडिया बना के वेल ड्रेन मीडिया इसको चाहिए, आप बना सकते हैं। ये प्लांट दोस्तों बहुत ही हार्डी प्लांट है, बहुत ही हार्डी, बहुत ही कम केयर चाहिए। और इसके पत्ते में थोड़े बहुत फंगस वगैरह पड़ जाते हैं तो नीम ऑयल का स्प्रे कर दीजिए और किसी तरह की कोई केमिकल देने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर इसकी आप कटिंग से ग्रो करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से यहीं से, जैसे मैं यहाँ लगाया हूँ, जैसे इसको जैसे यहाँ कटिंग कर दिया, कटिंग करके ऐसे ही यहाँ मैं गाड़ दिया हूँ, लगा दिया हूँ दोस्तों। देखिए कटिंग करके ऐसे ही लगा देता हूँ मैं और आराम से ये ग्रो कर जाते हैं। देखते कितने सारे प्लांट हैं। जैसे ही कभी भी कटिंग वगैरह करना पड़ता है, ऐसे कटिंग करते हैं थोड़ा बहुत और इसी में लगा देते हैं, वो आराम से ग्रो कर जाता है। जहाँ पूरे दिन की धूप आती हो वहीं इस प्लांट को रखना चाहिए। अगर आपके यहाँ 3 से 4 घंटे की भी धूप आती है तो भी सफिशिएंट है और अच्छे सारे ये फूल देंगे। लेकिन जहाँ धूप नहीं आती हो उस जगह इसको नहीं रखना है, जहाँ धूप आती हो उसी जगह रखिएगा। जैसे मेरा ये छत पर रखा हुआ है और छत पर मेरे अच्छे सारे अभी फूल दे रहे हैं।
दोस्तों अगर इसकी कटिंग वगैरह नहीं कीजिएगा तो ये बहुत ज़्यादा 10 से 12 फीट लंबा हो जाएगा और इसका शेप बिगड़ जाएगा। और आप जैसे कोई गेट में लगाते हैं तो वो इसकी लत को चढ़ा देते हैं, पूरे गेट में फूल देता है। लेकिन आप अगर पॉट में लगाते हैं तो इसकी कटिंग वगैरह करते रहिएगा, सेब अच्छा सेब आते रहेगा तभी ये फूल देगा। और फिर नए नए ब्रांच, जैसे यहाँ नए ब्रांच आएंगे तभी ये फूल देंगे। फिर ज़्यादा अगर ये पुराने ब्रांच हो जाएंगे, अगर आप कटिंग नहीं कीजिएगा तो फिर यहाँ से नया नहीं निकलेगा, और नया नहीं निकलेगा तो फिर पुराने वाले में ये फूल नहीं देते। इसीलिए जहाँ से भी काटिएगा वहाँ से डबल ये ब्रांच निकलता है और यहाँ से फिर वो फूल देते हैं। अगर आपको ज़्यादा फूल लेना है, अगर आप केमिकल यूज करते हैं तो इसमें पोटास और थोड़ा बहुत 2-4 दाना DAP का हर हफ्ता यूज कीजिएगा। अगर आप केमिकल यूज नहीं करते, जैसे मैं बनाना पील और ऑनियन पील का यूज़ करता हूं तो उन्हीं का लिक्विड जैसे सभी प्लांट में देता हूं उसी तरह मैं बनाना पील और ऑनियन पील का लिक्विड इसमें दे देता हूं। हफ्ते में एक बार ज़रूर देते हैं और अच्छे सारे हफ्ते में एक बार फूल नहीं दीजिएगा, वो ये खाद नहीं दीजिएगा तो फिर ये फूल नहीं देंगे, इसलिए हफ्ते में एक बार ज़रूर इसको खाद दे दीजिएगा। और किसी तरह की भी जानकारी चाहिए दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं दे दूँगा इनका जवाब। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। Thank you.